Hello parents, welcome back to our channel. आज आप देखेंगे क्लास फर्स्ट के बच्चों की EVS worksheet का सेकंड पार्ट। I hope इससे आपको काफी हेल्प मिलेगी। तो प्लीज अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास में बने नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस कर दें। इससे आपको रेगुलर वीडियो की अपडेट्स मिलती रहेंगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। EVS worksheet का सबसे पहला क्वेश्चन है, classify the following food items in healthy food and junk food. इस तरीके से बच्चों को कुछ फूड आइटम्स दिए जाते हैं जिन्हें बच्चों को पहचान कर लिखना होता है कि कौन से फूड हेल्दी फूड हैं और कौन से फूड जंक फूड हैं। तो आप भी इसी तरीके से क्वेश्चन बनाकर बच्चों को दीजिए और उन्हें खुद फाइंड आउट करने दीजिए कि उन्हें कौन सा फूड किस कॉलम में लिखना है। जैसे rice, rice healthy food, burger junk food, wheat healthy food, pizza junk food, grains healthy food. इस तरीके से उन्हें सारे फूड आइटम्स को पढ़ने दीजिए और उन्हें करेक्ट कॉलम में फिल करने दीजिए। Now next question is choose and tick the correct answer. First question, we see dash and dash in the sky. यहाँ पर कुछ ऑप्शंस दिए हुए हैं ए बी सी में। अब बच्चों को फाइंड आउट करना है कि कौन सा वर्ड उन्हें यहाँ पर करेक्टली लिखना होगा। Sun and moon, stars and moon, cloud and rainbow. हमें स्काई में कौन सी चीज एक साथ दिखाई देती है? Stars and moon. तो यहाँ पर stars and moon in the sky. बच्चों को स्टार्स एंड मून फिल करना है। Which of this food is not provided by animal? कौन से फूड हमें एनिमल से नहीं मिलता? एग हमें मिलता है, मिल्क भी मिलता है, फ्रूट हमें ट्री से मिलता है, एनिमल से नहीं। तो हम यहाँ पर इसे टिक करेंगे। Which of this can be kept as a pet? Fox wild animal है, पैरट को हम एज अ पेट रखते हैं, तो parrot correct answer. What is the colour of your eyes? Black, blue, green. तो यहाँ पर आ जाएगा black. Next question is match the following. Fly in the sky, आसमान में कौन उड़ता है? Parrot and sparrow. तो यहाँ पर मैच करना है। शिप, शिप से हमें वुल मिलता है। क्रिस्केंट शेप में मून होता है। Band of 7 colour rainbow. So this is our second question. आइए देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन हमने क्लॉथ्स वाले चैप्टर से लिया हुआ है। बच्चों को इस तरीके के क्वेश्चंस दिए जाते हैं जिसे उन्हें सॉल्व करना होता है। जैसे कि clothes we wear in winter, ठंडी में हम कौन से कपड़े पहनते हैं? Boots, cap, gloves, hat, jacket, scarf, socks, sweater. अब बच्चों को ये वर्ड्स रीड करके उसे इस कॉलम में फाइंड आउट करके उसे पहचानना है, उसे सर्कल करना है। जैसे कि बूट, तो बूट अब बच्चों को ढूंढना है कि बूट कहाँ है। BOOTS, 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 boots. Cap, CAP, cap. Gloves, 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 gloves. इस तरीके से बच्चों को फाइंड आउट करके इसे करेक्टली मार्क करना है। Then next question is match the word to the picture. Pictures बनाकर बच्चों को दिए जाते हैं और उन्हें करेक्टली वर्ड्स को रीड करके मैच करना होता है। जैसे सन, तो सन को सन के साथ मैच हो जाएगा। क्रिस्केंट मून, क्रिस्केंट मून ये वाला है। क्लाउड, ट्विंकल, फुल मून, इस तरह से। नेक्स्ट क्वेश्चन है सर्कल the correct spelling. बच्चों को EVS में इस तरीके से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं जिसमें बच्चों को करेक्ट स्पेलिंग पहचान कर उसे सर्कल करना होता है। जैसे कि यहाँ पर ड्रिंक की स्पेलिंग गलत तरीके से लिखी हुई है और कोई एक स्पेलिंग करेक्ट है। अब बच्चों को पहचानना है कि कौन सी स्पेलिंग करेक्ट है। जैसे कि यहाँ पर ये रॉन्ग लिखा है, ये भी रॉन्ग है, this is right, ये वाली राइट स्पेलिंग है। अब बच्चों को इसे सर्कल करना है। ठीक इसी तरीके से न्यूक्लियर, न्यूक्लियर करेक्ट स्पेलिंग है तो ये हो गया, ब्रेकफास्ट ये हो गया। इस तरीके से बाकी के भी क्वेश्चंस बच्चों को फाइंड आउट करके उसे सर्कल करना है। Then next question में आता है classify the following as per given groups. इसमें कुछ एनिमल्स दिए हुए हैं जिसमें बच्चों को पहचानना है कि कौन सा एनिमल शाकाहारी है, कौन सा एनिमल मांसाहारी है और कौन से एनिमल्स सर्वाहारी हैं। जैसे एलिफेंट, काउ, गॉट ये शाकाहारी हैं, टाइगर, लायन मांसाहारी, बियर, हैंड, क्रो ये सब सर्वाहारी हैं। तो इस तरीके के भी क्वेश्चंस एनिमल्स वाले चैप्टर्स में बच्चों को दिए जाते हैं सॉल्व करने के लिए। Next question is answer in one words. इस तरीके के क्वेश्चंस बच्चों से पूछे जाते हैं जिसे उन्हें वन वर्ड्स में आंसर करने होते हैं। जैसे कि what is your favourite colour, आपका फेवरेट कलर कौन सा है, आपका फेवरेट फेस्टिवल कौन सा है, which part of your body help us to walk, कौन से बॉडी पार्ट से आप चलते हो, which sense organs that tell us whether the food is hot और कोल्ड, हमें कैसे पता चलता है कि फूड गर्म है या ठंडा है, टंग से। What type of family do you have, nuclear और जॉइंट। न्यूक्लियर फैमिली का मतलब होता है जब कोई बच्चा सिर्फ अपने माता पिता के साथ रहता है तो वो न्यूक्लियर फैमिली होती है, और जब वह दादा दादी, अंकल आंटी के साथ सभी के साथ रहता है तो वो होती है जॉइंट फैमिली। तो बच्चों को देखना है अगर वो न्यूक्लियर फैमिली में रहता है तो उसे न्यूक्लियर लिखना है, अगर वो ज्वाइंट फैमिली में रहता है तो उसे ज्वाइंट फैमिली लिखना है। तो ये रही हमारी सेकेंड वर्कशीट। I hope इससे आपको काफी हेल्प मिलेगी। आपको वीडियो कैसी लगी आप मुझे जरूर कमेंट करके बताइए। इसका थर्ड पार्ट आपको जल्द से जल्द मिल जाएगा। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.